वास्ट अप गाइज हाव यू वास्ट श्टोरी आप सारे बड़ी आऊंगे वाकम टू दे न्यू व्लॉग दिस इस रूव तो आज के व्लॉग में हम बात करते हैं टर्की के एवीजा को लेके कि आप घर बैटे बैटे कैसे टर्की का एवीजा अपलाई कर सकते हो ले सकते मैंने थोड़ा बहुत अपनी इस्टानबूल की जो मेरी पुरानी वीडियो सी जैन्विरी की उसमें मैंने थोड़ा बहुत एक्स्प्लेइन किया था अभी आपको थोड़ा डीटिल में पताता हूं कि कैसे आप वीजा ले सकते हो बहुत ईजी है तो रूम में चलते हैं ब रहते हो अगर आपके पास वैलेड जीनाबी कार्ड है या आपका आयाड़ पी कार्ड है तो आप घर बैटे-बैटे कैसे तर्की का ई-वीजा अपलाई कर सकते हो अगर अपने घूमने के लिए जाना तर्की आतिंक काफी लोगों को नहीं पताए कि अगर उनके पास कोई किसी भी यॉरॉपेइन कंट्री का रेजिडेंस पर्मिट है या फिर यूके का तो आप तर्की का ई-वीजा अपलाई कर सकते हो और नौन यू पासपोर्ट और कैसे आप घूमने जा सकते हो तर्की विदाओ इवन यू आफ तो तो तर्की अबैसी तो अबैसी जाने की सब्सक्राइब के लिए तो सबसे पहले आपको टर्की एवीजा लेने के लिए जो उनकी वैबसाइट है उफिशल वैपसाइट ऐनकी विजा के लिए उसका लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिफ्षन में छोड़ दोंगा आप चैक कर सकते हो एंड वही वैबसाइब कर ब स वो आपको like upload करना पड़ेगा and that's really it और आप अपनी फीस पे करो फीस होती है depending on the nationality again 40 to 50 dollars की फीस होगी उनकी और आपको जो वीजा आपको मिलेगा वो मिलेगा 6 मिने के लिए 180 डेज कभी-कभी आपको single entry मिल सकता है और कभी-कभी आपको multiple entry मिल सकता है जादा तर 80% आपको multi entry देते हैं six months का विजा तो six months में आप कभी भी कितनी बार भी तर्की जा सकते हो in a multiple entry visa and तो जब आपने अपनी सारी details वगरा भर दी आपको अपना card यूज करना है कोई भी card master card or debit card whatever you want उसकी जो फीज करके तो आपको hardly 2-3 minute में आपको वीजा आपकी email पर वही आपने प्रिंट करके hardcopy लेकर जानी है whenever you flying तो जब आप लैंड करोगे तर्की में जो like immigration officer होगा वही आपको वीजा देखेगा यह passport your return ticket as well and your hotel accommodation तो यह तीन चार चीज़े आपको मस चाहिए जाहिए वन्यू ट्रावलिंग तु टर्की तो that's really it तो make sure करना भाई लोग की जो आपका JNAB card है जो आपका IRP card है आरलेंड का वह valid होना चाहिए उसी के बेस पे ही आपको टर्की का ईवीजा मिलेगा उसी के बेस पे अप अलिजबल हो टर्की जाने के लिए विदाउट इवन गोइंग इंटु टर्किश अमबैसी और यह जो टर्की का ईवीजा है यह खाली आरिश आयरपी card पर नहीं यह किसी भी country का मतलब किसी भी यूरुपीं कंट्री का आपके पास रेजिडेंस परमेट है यह फिर यूपी का रेजिडेंस परमिट है उसके बेस पे आप टर्की का ईवीजा अपलाई कर सकते हो और आपको टर्कीश अमबैसी में जाने की जुरुत नहीं है वीजा सेपरेट फाल करने की कोई घूरूत है if you holding a European residence permit or a UK residence permit और यह जो टर्की का e-visa है यह खाली घूमने के लिए है only for tourism purposes यह खाली उन्हें लोगों को इश्यू किया है जिनके पास European residence permit या UK residence permit तो उन लोगों को Turkish embassy जाने की कोई जरूत नहीं है आप e-visa से भी तर्की घूम सकते हो और जैसे कि मेरी लास्ट वीडियो थी शेंगन वीजा के बारे में कि आप आर्लेंड से कैसे शेंगन वीजा अप्लाइब कर सकते हो क्योंकि समर बग्यारा आरही है आपका सबका आपका क्या सबका दिल करता है घूमने फिरने का होलेरिस करने का तो शेंगन वीजा कैसे अप्लाइब कर सकते वालेंड से बट तर्की का भी ऑप्शन है मैं तभी ये वीडियो तर्की एवीजा के बार में बनाई है कि कोई भी नॉन यू पास्पोर्ट किसी के पास यॉर्पीन रिजिदेंस परमिट है विदाउट इवन आप अपना दर्की का एवीजा पाइब कर सकते हो और सब्सक्श्य अपना दर्की का उप्लिदेंस तर्की कि वह बात करते हैं थोड़ा टर्की के वरे मैं भी इस्तानबूल गया था कि अगर आपने मेरी इस्तानबूल की वीडियो देखिए तो ले मिया ठीव कि आपढ़ फार ते पान दिन रुका था और एवरीडेः हमने इस्टानबूल इस बिग बधी शिटी बहुत बड़ी शिटी है और इस्टानबूल हगाज तू साइट साइट वन इस एंकेशय साइट थो दोनों साइट बहुत ही खुप सुरत है और सबसे में बार टर्की की है कि वो सस्त बहुत है if you spending in euros तो बहुत ही सस्ता पड़ेगा आपको बस तर्की थोड़ा फ्लाइ करना है क्योंकि थोड़ा दूर है तो फ्लाइट टिकेट थोड़ी एक्स्पेंसिव है वहां की बट अधर दन दाट होटेल्स फूट्स फूट्स वह बहुत सस्ता है आपको इतने पैसे नह अधर आपने मेरी इस्टानबूल की वीडियो सेखी होंगी तो आपको आइडिया हो जागा कि कौन-कौन फी में अट्रेक्शन साइट्स है और दोनों साइट्स जो एक यॉरोपीन साइट ऑफ इस्टानबूल और जो लाग एशे साइट ऑफ इस्टानबूल दोनों में इस्टानबूल अगर तर्की इस वर्थ विजट इस्टानबूल अच्छा है डेफिनिकली अपको गूमना चाहिए और सबसे इंपोर्टन बात तो आज आप सभी को पता लगा होगा कि आप शेंगन के इलावा तर्की भी घूमना जा सकते हो और यह वीजा और लांसमें मैं आप तर्की का ई-वीजा ले सकते हो तर्की भी एक्स्प्लोर कर सकते हो तो तर्की भी जरूर एक्स्प्लोर करना खुमो फिरो व्याश करो यार तो आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं आप मस रहें स्वस्त रहें जहां भी रहें हम से मिलते रहें मैं यूहीं कुछ औ मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरू करें जो हम मिलते हैं जल्दी एक न्यू वीडियो के साथ एक न्यू व्लॉग के साथ तिल एन टेक केर चाओ